युवा मित्रों, आपकी स्नातक की पगड़ी अभी ठीक से जमी भी नहीं होगी कि मन में एक सवाल जोर से गूंजने लगता है, अब आगे क्या? इसी दुविधा के गर्भ से खिलता है एक पवित्र लक्ष्य, एक महान उद्देश्य, सिविल सेवा। देश की नींव को मजबूत करने, जनता के सपनों को हकीकत में बदलने का अवसर। पर क्या यह रास्ता आसान है? नहीं, बिल्कुल नहीं। कठिन तो है, पर असंभव नहीं। और जब कोई लक्ष्य आपके जुनून, दृढ़ता और कर्मठता से सराबोर हो, तो वही कठिन राह भी मोहक लगने लगती है। आइए आज उसी मोहक सफर की तैयारी का खाका खींचते हैं। स्नातक होते ही सिविल सेवा की यात्रा का श्रीगणेश कैसे करें? सबसे पहले अपने अंदर जगी इस पवित्र आग को बुझने मत दें। इसे दिनरात ज्वलंत रखें। हर सुबह जगाएं, खुद से पूछें कि आज देश के लिए, समाज के लिए क्या करेंगे। यही जुनून आपकी प्रेरणा बनेगा, राहों की थकान मिटाएगा। दूसरा कदम है लक्ष्य को स्पष्ट करना। आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, किस सेवा में योगदान देना चाहते हैं? हर सेवा की अपनी भूमिका, अपनी चुनौतियां हैं। गहन शोध से समझें कि आपकी रुचि किस ओर खींचती है। यही चुनाव आपकी तैयारी को दिशा देगा। फिर आता है सबसे महत्वपूर्ण पायदान, सिलेबस का अध्ययन। इसे राक्षस की तरह न देखें, बल्कि ज्ञान के विशाल महासागर में गोता लगाने के अवसर के रूप में लें। एनसीईआरटी की किताबें, मानक ग्रंथ, दैनिक पत्र पत्रिकाएं, समाचार चैनल, हर स्रोत से ज्ञान ग्रहण करें। याद रखें, सिविल सेवा सिर्फ परीक्षा नहीं, बल्कि समाज का दर्पण है। देश की नब्ज को ठीक से समझना ही असली सफलता है। अध्ययन के साथ साथ लिखने का अभ्यास शुरू करें। निबंध, संक्षिप्त लेख, उत्तर लेखन। हर दिन एक निश्चित लक्ष्य निर्धारित करें और उसे पूरा करें। यही अभ्यास आपकी लेखनी को तराशेगा, विचारों को सुसंगत करेगा। स्मरण रखें, सिविल सेवा की परीक्षा केवल ज्ञान की परीक्षा नहीं, बल्कि उसे व्यक्त करने की भी परीक्षा है। अकेले पाव बढ़ाने से ज्यादा मजबूती समूह में चलने से मिलती है। ऐसे ही साथी तलाशें जो आपके जुनून को समझें, प्रेरित करें और साथ चलें। चर्चा समूह बनाएं, अध्ययन का आदान प्रदान करें। स्वस्थ प्रतियोगिता का वातावरण सफलता की रफ्तार बढ़ा देगा। पर यह सफर सिर्फ अध्ययन और तैयारी का न हो। समाज को करीब से देखें, उसकी समस्याओं को महसूस करें। ग्रामीण क्षेत्रों में जाएं, स्वयंसेवी संस्थाओं के साथ काम करें। जमीनी हकीकत का अनुभव ही आपको एक संवेदनशील प्रशासक बनाएगा। और हां, इस पूरे सफर में धैर्य आपका सबसे बड़ा हथियार होगा। असफलताएं, निराशाएं आएंगी, पर हार मत मानिए। हर अनुभव आपको बेहतर बनाएगा। याद रखें, रोम एक दिन में नहीं बना, वैसे ही आपकी सफलता भी धीरे धीरे आकार लेगी। युवा मित्रों, यह सिर्फ एक खाका है, असली कहानी तो आप लिखेंगे। अपनी रातों की मेहनत, दिनों के जुनून से। रटने की मशीन नहीं, सोचने का यंत्र बने।
समाज की समस्याओं का समाधान ढूंढें, यही आपकी असली परीक्षा है। अगर आपको मेरा सुझाव पसंद आया तो कृपया लाइक और शेयर करें। कृपया नए लाभकारी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।